Hi friends, Interior Iosis by Nihara में आप सबका स्वागत है और आज का वीडियो हमारे स्पेशल फिनिशिंग मटेरियल्स के सीरीज का हिस्सा है। सो, अगर आप आपके घर के False ceiling design के स्टेज में हैं, प्लानिंग स्टेज में हैं और आप सोच रहे हैं कि False ceiling किस तरीके से डिज़ाइन किया जा सकता है या अगर आपको उसमें एक वुडन एलिमेंट ऐड करना है तो आपके पास क्या क्या ऑप्शंस अवेलेबल है, then this video is a must watch, क्योंकि आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक इनोवेटिव सीलिंग प्रोडक्ट के बारे में जो कि है vox soffit panels. Now last week Mumbai में इसका एक प्रोडक्ट लॉन्च इवेंट हुआ था जिसके लिए we were invited and there we got to know more about this product. So आज के वीडियो में हम बात करेंगे इसके स्पेक्स के बारे में, प्रोज एंड कॉन्स के बारे में, क्या इसका Costing है, कहाँ पर आप इस प्रोडक्ट को यूज कर सकते हैं, कहाँ से इसको सोर्स कर सकते हैं, सारी चीज़ों की बात करेंगे और एक इसका इंस्टॉलेशन वीडियो भी देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सो False ceiling हम क्यों करते हैं? दो रीजन से। सबसे पहला रीजन, क्योंकि सीलिंग में जो भी इलेक्ट्रिकल वायर्स होते हैं, कॉन्ड्यूट्स होते हैं, एसी के डक्ट्स होते हैं, उन्हें हाइड करने के लिए या कंसील करने के लिए हम False ceiling यूज करते हैं। सेकेंड रीजन is, कभी कोई जगह बहुत बड़ी है तो उसका वॉल्यूम कम करने के लिए हम False ceiling यूज करते हैं। जैसे ही जगह का वॉल्यूम कम हो जाता है, आपका जो एनर्जी कंजम्पशन है वो कम हो जाता है। उसी के साथ I think एक एडेड बेनिफिट ये है कि False ceiling में आप डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स क्रिएट कर सकते हैं, डिफरेंट लाइट इफेक्ट्स क्रिएट कर सकते हैं, अलग अलग लाइट फिटिंग्स आप यूज कर सकते हैं, जिसको ड्राइवर्स के साथ False ceiling की वजह से फिट करना काफ़ी आसान हो जाता है। और सो चलिए देखते हैं कि मार्केट में अगर आपको वुडन फिनिश सीलिंग करना है तो मार्केट में अभी कौन से कौन से ऑप्शंस अवेलेबल है और उसका Costing कितना होता है। सबसे पहले है रियल वुड, तो जिसमें आपने देखा होगा कि टीक वुड यूज करते हैं, पाइन वुड यूज करते हैं या स्लीपर वुड यूज करते हैं। उसके बाद अगर आप प्लाई में फ्रेमवर्क करेंगे तो उसको आप लैमिनेट से फिनिश कर सकते हैं, वीनियर से फिनिश कर सकते हैं, या तो आप फिंगर जॉइंट बोर्ड उसके लिए यूज कर सकते हैं। Third one is PVC panels, PVC panels या एल्यूमिनियम कंपोजिट पैनल्स, एसीपी जिसे कहते हैं, या फाइबर सीमेंट बोर्ड्स भी यूज करते हैं। आप जिप्सम सीलिंग के ऊपर भी वॉलपेपर लगा के you can achieve a similar look. और so that was the fourth one and the last one is vox soffit panels. So चलिए देखते हैं सीलिंग में वुड किस तरीके से यूज कर सकते हैं। तो आप जैसे इस इमेज में हम देख सकते हैं, लिविंग एरिया में या डाइनिंग एरिया में हम राफ्टर्स यूज कर सकते हैं। जैसे रियल वुड में पहले राफ्टर्स बनाते थे, उस तरीके से हम राफ्टर्स क्रिएट कर सकते हैं। Either the rafters can be parallel to each other या उससे हम कोई पैटर्न बना सकते हैं, जैसे बेडरूम के इमेज में हम देख सकते हैं, और जिसके जंक्शंस पे हमने लाइट सस्पेंड किए हैं। सो लाइट्स वगैरह ऐड करके we can make it look more interesting. उसी के साथ लिविंग रूम्स में जहाँ पर प्रोबेबली आपके लिविंग रूम का जो सीटिंग एरिया है उसी का एक्सटेंशन आपका आउटडोर एरिया है, आउटडोर सीटिंग है, टेरेस है, वहाँ पर आप चाहते हैं कि जो आपका सीलिंग हो वही कंटिन्यूस दिखे, वहाँ पर कंप्लीट Wooden ceiling आप यूज़ कर सकते हैं। Probably you can go for a lighter colour जो दिखने में भी अच्छा दिखेगा, दिखे, it won't look too heavy. और आजकल ऐसे भी आपने देखा होगा कि लिविंग रूम, डाइनिंग रूम एक कंप्लीट बड़ा एरिया होता है जिसके बीच में फिजिकल सेपरेशन नहीं होता, वहाँ पर भी एक जगह बड़ी दिखाने के लिए you can go for continuous wooden ceiling. Washrooms में, वेट एरियाज में भी Wooden ceiling यूज कर सकते हैं टू एड वार्मथ। नाउ वहाँ पर रियल वुड हम यूज नहीं करेंगे क्योंकि पानी से वो खराब हो जाएगा। So we'll talk about alternative to real wood later in the video, but yes that is another space जहाँ पर हम Wooden ceiling यूज कर सकते हैं। प्राइवेट स्पेसेस पे जैसे बेडरूम्स में वगैरह आपने ऑब्जर्व किया होगा कि towards the window enclose balcony की वजह से एक बीम होता है जो सीलिंग के लेवल से नीचे होता है तो वो कंप्लीट जो एरिया है वहाँ पर भी हम वुडन फिनिश वाला मटेरियल यूज़ कर सकते हैं, Wooden Ceiling हम यूज़ कर सकते हैं, सो that वो कंप्लीट एरिया जो है वो डिफाइंड दिखता है and it looks nice with the gypsum ceiling. उसी के साथ घर में जो बालकनीज होते हैं या टेरेसेस होते हैं उसके सीलिंग में भी आपने देखा होगा Wooden Ceiling यूज़ करते हैं, दिखने में बहुत अच्छा दिखता है। जहाँ पर आप प्लांट्स वगैरह लगाओ, कोई सीटिंग एरिया हो, तो उसके साथ if you use wood in the ceiling it looks really nice. जैसे हमने बालकनी और टेरेस की बात की, उसी के साथ कोई सेमी ओपन स्पेसेस होते हैं, प्रोबेबली कोई पार्किंग स्पेस है या कोई कैनोपी है, तो वहाँ पर भी हम अंदर के साइड से, नीचे के साइड से Wooden Ceiling यूज़ कर सकते हैं। It looks really nice. उसी के साथ बेडरूम्स में भी आप किसी पर्टिकुलर एरिया को आपको हाईलाइट करना है, probably it's only the bed वाला एरिया या बेडरूम में कोई ऑल्टरनेट सीटिंग वाला एरिया है, उसको हाईलाइट करने के लिए भी हम Wooden Ceiling यूज़ कर सकते हैं। पब्लिक स्पेसेस में, रेस्टोरेंट्स और कैफेज में आपने ऑब्जर्व किया होगा सीलिंग में कई बार वुड यूज़ करते हैं और उसके साथ एक इंटरेस्टिंग लाइट फिटिंग्स आपने ऐड किए तो बहुत अच्छा दिखता है। उसी के साथ फूड कोर्ट्स में आपने देखा होगा मॉल्स में Wooden Ceiling यूज़ करते हैं और क्योंकि वो एरिया भी बहुत बड़ा होता है तो एक लंबा सीलिंग आपका दिखता है, दिखने में बहुत अच्छा दिखता है। कोई ऐसा स्ट्रक्चर है जिसको स्लोपिंग रूफ है तो उसको भी अंदर के साइड से Wooden Ceiling यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छा दिखता है। उसी के साथ उसका जो आउटडोर वाला एरिया होता है, जो भी उसका ओवरहैंग होता है, जो बालकनी है, टेरेसेस है, उस एरिया में भी अंदर के साइड से हम Wooden Ceiling यूज़ कर सकते हैं। So it looks like it is an extension of the inside ceiling और अच्छा दिखता है और बड़ा दिखता है। Now that we have seen ceiling में वुड कहाँ कहाँ पर यूज़ किया जा सकता है, let's talk about VOX Infratop system. और ये एक ऐसा मटीरियल है जो आप जितने भी फोटोज हमने देखे, जितने भी एरियाज देखे, उसमें से किसी भी एरिया में आप इस प्रोडक्ट को यूज़ कर सकते हैं। और सो ये क्या मटेरियल से बनाया हुआ प्रोडक्ट है? ये पीवीसी से बनाया हुआ प्रोडक्ट है, पॉलीविनाइल क्लोराइड से, और ये एक यूरोपियन प्रोडक्ट है। और जैसे एल्यूमिनियम के सेक्शंस आपने देखे होंगे, एल्यूमिनियम विंडो सेक्शंस जो होते हैं वो एक्सट्रूड किए जाते हैं, एक डिफरेंट मोल्ड होता है उसका सेक्शन। उसी तरीके से अगर आप देखेंगे तो ये टू लेयर ऑफ एक्सट्रूजन से बनाया हुआ है और इसके ऊपर थर्मल प्रिंटिंग होता है, जिसके वजह से इसको एक वुड लाइक टेक्सचर और कलर मिलता है। अगर क्वालिटीज़ की बात करेंगे तो ये एक लाइट वेट मटेरियल है और वाटर प्रूफ मटेरियल है, तो इसको पानी से आप साफ करेंगे तो इसको कुछ भी नहीं होगा। सो that means आप इसको वेट एरिया में विदाउट वरिंग यूज़ कर सकते हैं, आप इसको टेरेसेस में यूज़ कर सकते हैं, सीलिंग में, और जिसको आप डायरेक्टली एक वाटर सोर्स से या पाइप से भी साफ करेंगे तो भी इसको कुछ नहीं होगा। और एक्सटर्नल जो हीट है या बारिश का पानी है उससे भी इसको कुछ नहीं होगा। एक टर्माइट प्रूफ मटीरियल है और इसको फंगस एंड अलगे भी ऑब्वियसली क्योंकि वाटर प्रूफ है तो वो भी आपको मेंटेनेंस कुछ भी नहीं है। Another important quality is that ये जो मटेरियल है ये फायर रिटार्डेंट है, जिसका मतलब ये है कि इन इवेंट ऑफ फायर ये जो है आग स्प्रेड नहीं करता। सो, उसका सोर्स ऑफ फायर है जैसे ही बंद हो जाएगा तो ये भी इसका भी जो बर्निंग है वो बंद हो जाता है और आग आगे नहीं फैलती, which is I think a really important quality. अब बात करते हैं कि सिस्टम में कौन से कौन से पार्ट्स होते हैं। सो, ये एक सेक्शन है जिसको हम एंड और स्टार्ट सेक्शन कहते हैं। उसके बाद there are these panels. So ये पैनल्स एक्चुअली लेंथ में बहुत बड़े होते हैं because this is a sample, ये थोड़ा छोटा है। तो इस तरीके से स्टार्ट या जो एंड सेक्शन होता है उसमें इस तरीके से ये फिट हो जाता है।
उसके बाद ये जो पैनल है इसकी जो लेंथ है, so one feet by eight point eight five feet and one feet by six feet, ये इसमें ऑप्शंस है। जब ये पैनल खत्म हो जाता है तो तब यूज होता है एक T connector, because it looks like T in section and T alphabet in section. और इस तरीके से एक पैनल जहाँ पे ख़त्म हो जाता है वहाँ पर कनेक्टर लगता है और उसके बाद सेकंड पैनल यहाँ से स्टार्ट होता है। फिर जहाँ पर सीलिंग ख़त्म होगा वहाँ पर इस तरीके से जो स्टार्ट और एंड सेक्शन है वो उसके एंड में आएगा। सो बेसिकली ये तीन चीज़ें हैं, तीन पार्ट्स हैं इसमें, और इसमें there are different colours that you get, तो वो इसमें अवेलेबल है। दो पैनल्स एक दूसरे से किस तरीके से फिक्स होते हैं वो देख लेते हैं। So if these are the two panels और ये इसका एक एंड है, ये दूसरे पैनल का एंड है, तो इस तरीके से इंटरलॉकिंग मैकेनिज्म है। तो अगर आप ऐसे देखेंगे तो इसके जो ग्रूव्स हैं, तो ये ग्रूव और ये ग्रूव सेम है and you don't see the joint, इस तरीके से फिक्स होता है। सो, जैसे हमने देखा इसका इंस्टॉलेशन काफ़ी आसान है और यहाँ पर हम देख सकते हैं एक साइट पर जहाँ पर लाइव इंस्टॉलेशन हमने देखा, ऊपर जो सीलिंग है वहाँ पर जीआई का फ्रेमवर्क करते हैं, जीआई के सेक्शन का फ्रेमवर्क करते हैं और उसके बाद इन पैनल्स को इंस्टॉल किया जाता है। नाउ जैसे मैंने कहा ये पैनल्स लंबे होते हैं और जिसको आपकी जो भी रिक्वायरमेंट है, साइज है, उसके हिसाब से उसको कट किया जाता है। Another plus point of this product is जिसमें बिल्कुल भी Application में इंस्टॉल करते वक्त ग्लू यूज़ नहीं करते। और जैसे आप देख सकते हैं कि एडवांस uh, उसका फिक्सिंग मैकेनिज्म है जिसके लिए there are slots जिसके बीच में स्क्रूज फिक्स किए जाते हैं। Application भी बिल्कुल डस्ट फ्री और नॉन मेसी है, which is quite fast also. ऊपर जो जीआई का फ्रेमवर्क करते हैं उसके बाद टुवर्ड्स the wall ये एंड और स्टार्ट सेक्शन है वो फिक्स किया जाता है। उसके बाद उसमें पैनल्स फिक्स किए जाते हैं and T connectors as we said between two panels. तो अगर आपकी लेंथ ही उतनी है जितना एक पैनल है, 8.85 फीट की आपकी लेंथ है, तो you will not need another panel और एक सिंगल uh, जो पैन है उसमें सिंगल स्पैन में ही आपका सीलिंग कवर हो जाएगा। If at all length उससे ज़्यादा है तो आपको you will have to add another panel जिसके बीच में कनेक्टर आ जाएगा। इस तरीके से इसका इंस्टॉलेशन होता है। अगर वेदर कंडीशंस की बात करेंगे तो ये जो प्रोडक्ट है ये इंस्टॉल करते वक्त क्योंकि ग्लू यूज़ नहीं होता, तो इसका जो fixing, advance fixing and screwing mechanism है उसके वजह से प्रोडक्ट इंस्टॉल होने के बाद भी उसके एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन के लिए इनफ जगह होती है और जिसके वजह से ही इंस्टॉल होने के बाद भी एक्सट्रीम हॉट या एक्सट्रीम कोल्ड कंडीशन में भी ये जो प्रोडक्ट है, ये जो मटेरियल है वॉप नहीं होता, बेंड नहीं होता या इसमें कहीं पर भी क्रैक्स डेवलप नहीं होते। So if you look at this end section, end या स्टार्ट सेक्शन है, उसमें you can see इस तरीके से स्लॉट्स बनाए हुए हैं स्क्रूज के लिए। तो स्क्रूज जो होते हैं इसमें एग्जैक्टली सेंटर में फिक्स होते हैं, तो दोनों साइड में there is enough space, breather है उसको, और जो स्क्रूज है वो ओवर टाइट नहीं किए जाते हैं, again to accommodate the expansion and contraction. और जो पैनल्स है जब इसमें फिट होते हैं तो दोनों साइड में भी फाइव टू एट एम एम की जगह होती है, ब्रीदर होते हैं, तो कहीं पर भी cut to cut panels fit नहीं होते।
सो, ये जो जगह है ये यहाँ पर you can see little gap on this side, तो ये जगह दोनों साइड में होती है जिसके वजह से एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन भी हो तो भी it is taken care of. ये जो पैनल है इसमें आप देख सकते हैं कि वेंटिलेशन के लिए होल्स दिए हुए हैं, you can see the holes clearly from back side. और इसी के साथ और एक पैनल डिज़ाइन है ये वाला, जिसमें ये जो पोर्शन होता है इसके बीच का जो ग्रूव वाला डिज़ाइन है वहाँ पर दोनों साइड में वेंटिलेशन के लिए होल्स दिए हुए हैं, again which you can see clearly from this side. तो यू कैन चूज आपको कौन सा पैनल अच्छा लगता है, आपको कौन सा पैनल अच्छा लगता है उसके ऊपर से आप चूज कर सकते हैं, whether you want, if you like this और uh, तो यू कैन चूज दिस, या अगर आपको लगता है कि इस तरीके से वेंटिलेशन के होल्स आपको दिखने में अच्छे नहीं लग रहे हैं तो you can choose this panel जिसमें वेंटिलेशन के होल्स ऑलमोस्ट नहीं दिखते। Now the benefit of this is कि uh, जब भी बहुत गर्मी होती है, probably you stay on the top floor, तो जो ऊपर की स्लैब है और नीचे ये जो आपका सीलिंग लगता है उसके बीच में जो जीआई का फ्रेमवर्क होता है उसके बीच में जो हवा होती है वो बहुत ट्रैप होके बहुत गर्म नहीं होती, because of the because of these holes वो जो सर्कुलेशन है वो अच्छे से होता है। हमने ये बात कर ली कि ये एक वाटरप्रूफ मटेरियल है, तो ऊपर सीलिंग से अगर पानी आता भी है तो भी इस मटेरियल को कुछ भी नहीं होगा, अगर लीकेज भी है तो भी इस मटेरियल को कुछ नहीं होगा, ये ख़राब नहीं होगा। Other than that another important quality is क्योंकि ये फिक्स करते वक्त ग्लू यूज़ नहीं होता, तो अगर आपने लगा दिया और ऊपर का जो सीलिंग है, जो स्लैब है, उसमें कोई भी रिपेयर वर्क भी आपको करना है तो आप इस सीलिंग को काफ़ी आसानी से Dismantle कर सकते हैं, क्योंकि ग्लू ग्लू यूज़ नहीं होता तो इसके लिए आपको कोई भी कटिंग वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है, आप आसानी से इसको Dismantle कर सकते हैं। और जो भी आपका रिपेयर वर्क है सीलिंग में जो भी काम करना है वो करने के बाद इसको वापस सेम मटीरियल को आप फिक्स कर सकते हैं, तो इसमें बिल्कुल भी वेस्टेज नहीं होता, ज़ीरो परसेंट वेस्टेज है। सेम मटीरियल आप फिर से लगा सकते हो, which is really really I think important. और अगर कोई रिकरिंग मेंटेनेंस है जैसे कि एयर हैंडलिंग यूनिट्स है या गीजर्स है, ऐसा कुछ आपने लगाया है जिसको आपको बार बार या पीरियोडिकली आपको उसको एक्सेस करने की ज़रूरत है, तो आप इस मटेरियल में, एक लाइट वेट मटेरियल है तो इसमें आप ट्रैप डोर भी बना सकते हैं। बेसिकली एक छोटा एल्यूमिनियम फ्रेमिंग के साथ एक डोर बनेगा जिसको खोलना आपके लिए काफ़ी आसान होगा, तो every time you don't have to dismantle everything. एक छोटा पोर्शन होगा जिसको आप सीलिंग में ओपन करके यू कैन एक्सेस, और जो भी रिपेयरिंग है वो करने के बाद आप उसको बंद कर सकते हैं। एंड uh, दिखने में as you can see in the picture it looks neat and clean, क्योंकि सेम मटेरियल में बनेगा तो वो ऐसे एक uh, उठ के अलग डिफरेंट नहीं दिखेगा। और इसका एंड का भी ये जो सेक्शन है, एंड या स्टार्ट सेक्शन जिसे कहते हैं, उसके वजह से भी जो डोर है it looks neat, the detail looks quite neat and clean. So colours में इसमें क्या क्या ऑप्शंस अवेलेबल है, तो वुडन वाले जितने ऑप्शंस हमने देखे तो वुडन में ये सारे ऑप्शंस अवेलेबल, जो इनका नेचुरल कलेक्शन है उसी के साथ प्लेन कलर्स में भी ये पैनल्स अवेलेबल है।
तो these are the options that are available in plain colors as you can see on screen. So this is another sample that I have uh, जो white color में है। तो प्रोबेबली किसी छोटे एरिया में वॉशरूम्स में वगैरह आपको यूज़ करना है, जहाँ पर अगर आप वुडन या दूसरा कोई फिनिश यूज़ करेंगे तो बहुत हैवी लगेगा, ऐसे आपको लग रहा है it's a smaller washroom, तो you can use something which is plain जो दिखने में भी अच्छा दिखेगा and because it is so easy and waterproof, तो आप क्लीन करना भी काफ़ी आसान हो जाएगा। ये हंड्रेड परसेंट मेंटेनेंस फ्री प्रोडक्ट है और इस प्रोडक्ट के ऊपर कंपनी टेन ईयर्स की वारंटी देती है, which itself speaks for the product. अगर ऐसे प्रोडक्ट के ऊपर टेन इयर्स की वारंटी मिलती है, that just shows the kind of research and testing which is gone behind creating this product. और इसी सेगमेंट में बाकी जो प्रोडक्ट्स मार्केट में अवेलेबल है उसमें किसी भी प्रोडक्ट में इस तरीके की वारंटी नहीं मिलती है। Costing की बात करते हैं, we already seen the qualities और किस तरीके से इंस्टॉलेशन होता है, we talked about everything. तो ये और इस तरीके के बाकी जो मटेरियल्स है जिससे वुडन वाला जो फिनिश है आप सीलिंग में अचीव कर सकते हैं, तो सारे मटेरियल्स की कॉस्ट की बात करेंगे। Let's start with real wood. तो रियल वुड अगर आप सीलिंग में यूज करेंगे तो उसका costing approximately 1800 to 2100 per square feet होगा। शेरा बोर्ड्स यूज करेंगे तो 850 to 1200 per square feet. PVC ceiling use करेंगे तो 100 rupees per square feet. Vox के जो पैनल्स हैं 230 to 250 rupees per square feet. Gypsum ceiling के ऊपर अगर आप वॉलपेपर लगाते हैं तो that would cost you around 160 rupees per square feet. But again wallpaper है तो there is a recurring expense. ACP की बात करेंगे तो 900 to 1200 per square feet. Now that we have seen all the good points of this product, uh, let's talk about few observations जहाँ पर हमें लगता है ये प्रोडक्ट इतना अच्छा है, ये और भी बेहतर हो सकता है। तो इसमें दो प्रोफाइल्स है हमने देखे, एक तो है ये जे प्रोफाइल जो एंड में uh, लगता है और उसी के साथ एक टी कनेक्टर हमने देख लिया। But if your ceiling is in two different levels या प्रोबेबली सीलिंग और बीम पे आपको इस मटेरियल को यूज़ करना है तो वहाँ पर uh, जो दो डिफरेंट लेवल है उसका जो जंक्शन होगा जहां पर you will need L connector. अभी इस केस में दो एंड सेक्शन है और दो पैनल्स मैंने लगाए हैं दिखाने के लिए, तो ये एक डिफरेंट लेवल हो गई। और यहाँ पर इसको आपको अगर इसको 90 डिग्रीज में टर्न करना है इस तरीके से आपको दो जे सेक्शंस लगाने पड़ेंगे, पर उसी के जगह पे एक एल कनेक्टर होता है जिसमें दोनों पैनल्स हैं, एक यहाँ से फिट हो जाता है, एक यहाँ से फिट हो जाता है, तो वो जो सेक्शन है वो दिखने में और थोड़ा क्लीन दिखता। No doubt it is a really good product, but if they introduce L section I think वो और भी ज़्यादा दिखने में अच्छा दिखेगा। Second point is about the length. So currently these panels are available in two sizes. One is 1 feet by 8.85 feet and the other available size is 1 feet by 6 feet. जो आपके बालकनी टेरेस जहाँ पर भी आप यूज़ करना चाहते हैं वहाँ पर उस साइज़ के हिसाब से उसको कट करके या सेकंड पैनल कनेक्टर लगाकर यूज़ कर सकते हैं। बट आई थिंक ये जो साइजेस हैं उसी के साथ अगर एक टेन फीट या ट्वेल्व फीट का पैनल को इंट्रोड्यूस करते हैं जो कि एक एवरेज रूम साइज़ होती है, बालकनी की लेंथ होती है, तो फिर आपका वेस्टेज भी काफ़ी कम होगा और आपको बीच में कनेक्टर की भी ज़रूरत नहीं होगी। तो एक कंटिन्यूस टेन या ट्वेल्व फीट का अगर एक पैनल की लेंथ होगी तो सिंगल पैनल आपको दिखेगा without any connector, which I think will look better. अगर सोर्सिंग की बात करेंगे तो जब भी हम इस सीरीज में नए प्रोडक्ट या मटेरियल की बात करते हैं, आप हमेशा पूछते हैं कि वेदर ये प्रोडक्ट आपके सिटी में, आपके लोकेशन में अवेलेबल है या नहीं। तो यहाँ पर आप स्क्रीन में देख सकते हैं हमने वोक्स का कॉन्टैक्ट नंबर ऐड कर दिया है, नीचे डिस्क्रिप्शन में उनके वेबसाइट की लिंक है। They have around 250 dealers across 75 cities, तो आपको ये प्रोडक्ट सोर्स करना काफ़ी आसान हो जाएगा। और जब भी आप इसकी ऑर्डर प्लेस करते हैं तो इसका जो इंस्टॉलेशन होता है और इसके जो मेजरमेंट्स होते हैं, सो मेजरमेंट्स, इंस्टॉलेशन सब कुछ इनकी ट्रेन टीम होती है वही करते हैं। So you don't have to worry about anything. आपको सिर्फ प्रोबेबली uh, आपके सीलिंग का ही काम करना है, प्रोबेबली सिर्फ बालकनी का काम करना है। You don't have to worry about finding the right people, everything will be taken care of by the team. आपकी जो कॉस्ट है two thirty to two fifty rupees per square feet, उसमें ही आपके जो इंस्टॉलेशन के चार्जेस हैं वो इंक्लूडेड है। अगर समराइज करना चाहेंगे इस प्रोडक्ट को तो एक कन्वीनियंट टू यूज प्रोडक्ट है, वैल्यू फॉर मनी है, and I think it is an excellent alternative to wooden ceiling, क्योंकि इसको डिजाइन करते वक्त जितना फंक्शनैलिटी के बारे में सोचा है उतना ही एस्थेटिक्स के बारे में सोचा है, तभी ये दिखने में भी बहुत अच्छा है। एंड एक रेडी टू यूज प्रोडक्ट है जिसके ऊपर आपको ना ही पॉलिश करना है ना ही पेंट करना है, जैसे ही आप उसको लाते हो उसको सिर्फ फिक्स करना है, which is I think one of the best part. So let us know in the comments आप इस सीरीज में इसी तरीके के और इनोवेटिव प्रोडक्ट्स के बारे में क्या जानना चाहेंगे। अगर आपके माइंड में कोई मटेरियल है जिसके बारे में आप और इन्फॉर्मेशन जानना चाहेंगे तो उसके बारे में भी हमें ज़रूर बताइएगा। We are planning few next videos of this series, तो हम वो ज़रूर प्लान करेंगे उस हिसाब से। Uh, मुझे नीचे कमेंट में ये भी बताइए आज के वीडियो में ऐसा क्या था जो आपको बहुत अच्छा लगा या प्रोबेबली कोई नई चीज़ जो आपने आज इस वीडियो से सीखी है। हमारे साथ इसी तरह जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, ऑल वीडियोस इस ऑप्शन को जरूर सिलेक्ट कीजिएगा ताकि हर वक्त जब हम एक नया वीडियो अपलोड करेंगे तो आपको उसकी सूचना मिल जाएगी और हम हमेशा एक दूसरे के साथ जुड़े रहेंगे। मिलेंगे जल्द ही एक नए और इंटरेस्टिंग टॉपिक को लेकर, तब तक के लिए बाय।